चुनावी डेब्यू में हलफनामे ने खोली प्रियंका गांधी वाड्रा की पोल। प्रियंका और रॉबर्ट वाड्रा ने नहीं चुकाया अठहत्तर दशमलव पांच करोड़ रुपए का इनकम टैक्स। प्रियंका गांधी की संपत्ति पर BJP ने उठाए सवाल, पूछा जमीन खरीदने के लिए कहां से आया पैसा। Congress ने क्यों किया दलित अध्यक्ष खड़गे का अपमान। Congress महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा अपनी चुनावी पारी की शुरुआत करने जा रही है। वायनाड उपचुनाव के लिए उन्होंने नामांकन दाखिल कर दिया है, लेकिन इसी के साथ उनके चुनावी हलफनामे में भारी गड़बड़ी दिख रही है। सिर्फ इतना ही नहीं, बड़ा खुलासा यह भी हुआ है कि पिछले बारह साल से प्रियंका गांधी वाड्रा ने इनकम टैक्स जमा ही नहीं किया है और करीब जो कीमत है वो अठहत्तर दशमलव पांच करोड़ रुपए है, जिसको लेकर BJP लगातार प्रियंका गांधी वाड्रा, रॉबर्ट वाड्रा पर निशाना साध रही है, गांधी परिवार को घेर रही है। और अब BJP के तमाम दिग्गज नेताओं ने प्रियंका गांधी वाड्रा के इस चुनावी हलफनामे पर सवाल उठाए हैं और कहा है कि दरअसल चोरी टैक्स में भी की गई है, चोरी इस पूरे हलफनामे में भी की गई है। जिस तरीके से BJP के नेताओं ने साफ तौर पर सवाल उठाया है कि ये जो हलफनामा है इसमें रॉबर्ट वाड्रा की संपत्ति का ब्यौरा जो है वो इनकम टैक्स के डाटा से मेल नहीं खाता है। इसको लेकर BJP के प्रवक्ता प्रदीप भंडारी से लेकर किस तरीके से शहजाद पूनावाला ने जमकर प्रियंका गांधी वाड्रा, गांधी परिवार और साथ ही रॉबर्ट वाड्रा पर हमला बोला है और क्या कुछ कहा है, जरा सुनिए।
Priyanka Vadra जी जो कि एक प्रोडक्ट ऑफ डायनेस्टी है, उनके एफिडेविट को पढ़कर कई सारी सूचनाएं, कई सारी इंफॉर्मेशन बाहर आई है कि किस प्रकार से जो उनका कंबाइंड एसेट बेस है उनके और उनके पति का, रॉबर्ट वाड्रा जी का, उससे ज़्यादा तो इनकम टैक्स को उनकी लायबिलिटी है। इनकम टैक्स का डिमांड है उन पे अस्सी करोड़ रुपीस का। अब सोचिए कि यदि अस्सी करोड़ रुपीस का इनकम टैक्स का डिमांड उन पर है तो असलियत में उनकी इनकम कितनी है और दिखाई कितनी जा रही है। सत्ता के बाहर रहकर अगर गांधी परिवार इस प्रकार की जमीन चोरी, टैक्स चोरी या भ्रष्टाचारी करता है तो सोचिए सत्ता में रहकर क्या करता था। आज एक बात स्पष्ट है कि हाथी के दांत और Congress, खास करके प्रियंका राहुल के सिद्धांत खाने के अलग, दिखाने के अलग, क्योंकि इस एफिडेविट से ये भी पता चलता है कि जिस एंटरप्रेन्योर्स को ये लोग गालियां देते हैं उसी एंटरप्रेन्योर्स की कंपनी में इन्वेस्ट और निवेश भी करते हैं।
डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमने ये भी देखा कि तेलंगाना भी, भी उनका इन्वेस्टमेंट लिया जाता है, उनकी अलग-अलग सरकारों में भी इन्वेस्टमेंट लिया जाता है। तो यही Congress पार्टी का चरित्र है, चाहे सत्ता के बाहर हो सत्ता के अंदर हो, चोरी करना और दूसरी ओर सीनाजोरी करना, दूसरों पर उंगली उठाने वाले अब अपने टैक्स चोरी के बारे में बताएँ।
देखिए, ये स्पष्ट करता है कि Priyanka Vadra क्या शेडी लैंड डील्स में इन्वॉल्व थी उनके हस्बैंड रॉबर्ट वाड्रा के साथ में। उनके एफिडेविट के हिसाब से रॉबर्ट वाड्रा पर डिमांड नोटिसेस जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने सर्व करे हैं 2010 से लेकर, उसकी वैल्यू 80 करोड़ है, परंतु जो एसेट्स उन्होंने डिक्लेयर करे हैं उसकी वैल्यू 80 करोड़ से कम है। मतलब ये साफ है कि कोई सोर्स ऑफ इनकम कोई करप्ट चैनल से वाड्रा परिवार कमा रहा है जो वो बताना नहीं चाहता। दूसरा, Priyanka Vadra और उनके ब्रदर Rahul Gandhi सुबह शाम रात दिन हिंदुस्तान के स्टॉक मार्केट्स को अब्यूज करते हैं और वही वाड्रा फैमिली बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हाउसेस के स्टॉक्स में इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करती है। ऐसे दोहरे मापदंड कैसे? इसी एफिडेविट के हिसाब से 2013 में एक लैंड Priyanka Vadra ने परचेस किया था जिसकी वैल्यू 5 गुनी हो गई है। सवाल देश की जनता ये पूछ रही है कि आपकी वो सोर्स ऑफ इनकम क्या है जिसके तहत आप लैंड परचेस कर रहे हो। ऐसा तो नहीं रॉबर्ट वाड्रा और Priyanka Vadra दोनों आपसी गठबंधन में, बिजनेस में भी आपसी गठबंधन में, करप्शन में भी आपसी गठबंधन में इन्वॉल्व थे, जिसके तहत Priyanka Vadra रॉबर्ट वाड्रा के साथ मिलकर शेडी लैंड डील्स कर रही थी। देश की जनता ये करप्ट वाड्रा परिवार से सवाल पूछ रही है।
आपने BJP के प्रवक्ताओं को सुना जो दरअसल उनकी आय पर लगातार सवाल उठा रहे हैं और BJP ये पूछ रही है कि वाड्रा ने जो जमीन खरीदी है उसे खरीदने के लिए आय का जरिया क्या था। जब इस हलफनामे में Priyanka Gandhi Vadra की जो संपत्ति है वो पति रॉबर्ट वाड्रा से कई गुना ज्यादा है। दरअसल Congress महासचिव Priyanka Gandhi Vadra ने 12 करोड़ रुपए से ज्यादा की संपत्ति इस हलफनामे में घोषित की है। तो BJP के नेता पूछ रहे हैं कि क्या Priyanka Gandhi अपने पति की तरह ही जमीन के संदिग्ध सौदे में शामिल है? क्या Priyanka Vadra अपने पति के साथ तब मिलकर काम कर रही थी जब मिस्टर वाड्रा एनसीआर के संदिग्ध सौदों में शामिल थे? इसका मतलब कि वाड्रा गांधी परिवार अपने भ्रष्ट काम छिपा रहा है। ये तमाम बड़े हमले BJP के नेताओं के जरिए बोले गए हैं, फिर चाहे वो BJP के प्रवक्ता गौरव भाटिया हो या फिर अमित मालवीय हो, तमाम लोगों के जरिए ट्वीट किया गया है, जिसमें BJP के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने तो दरअसल गांधी परिवार को नकली और दलाल गांधी परिवार तक करार दे दिया है और ये कहा है कि जीजा जी की दलाली की कमाई अब सामने आ रही है। प्रियंका गांधी वाड्रा का हलफनामा, जिसमें करीब करीब 75 करोड़ का टैक्स विवाद और अघोषित आय, प्रियंका गांधी कोई कारोबार या नौकरी नहीं कर रही है तो ये पैसा भारत को बेचकर कमाया है, ये सवाल जो है वो गौरव भाटिया की तरफ से पूछा गया है। तो कुल मिलाकर एक तरफ इस तरीके से जब उन्होंने वायनाड के लिए ये उपचुनाव जो हो रहा है उसके लिए नामांकन दाखिल किया है, तो इस तरीके का बवाल जो है दरअसल उनके हलफनामे को लेकर सामने आया है। वहीं पर दूसरी तरफ एक और तस्वीर दरअसल इस दौरान सामने आई है जब प्रियंका गांधी वाड्रा के नामांकन से Congress पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को आउट कर दिया गया। जी हां, तस्वीरें आप देख रहे हैं। दरअसल जब प्रियंका गांधी वाड्रा नामांकन दाखिल कर रही हैं तो कई लोग अंदर बैठे हुए हैं, लेकिन वहां पर राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं पार्टी के, उन्हें एंट्री नहीं मिली है। इस तरीके से जो डीएम ऑफिस है दरअसल उसके गेट से वो झांक रहे हैं और ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है, जिसमें BJP से लेकर तमाम सोशल मीडिया यूजर्स साफ तौर पर खड़गे के अपमानित करने का आरोप जो है वो Congress पार्टी के नेता Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी वाड्रा पर लगा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि वैसे तो Congress पार्टी में मल्लिकार्जुन खड़गे की बार-बार इस तरीके से बेइज्जती हुई है और ये बेइज्जती जग जाहिर है, लेकिन अब एक और तस्वीर सामने आई है जो इस बात का एहसास दिलाती है कि उनकी कोई अहमियत पार्टी के भीतर नहीं है और यहां पर जो दलित हितैषी होने का ढोंग Congress पार्टी करती है वो भी पूरी तरीके से बेनकाब हो जाता है जब इस तरीके की तस्वीरें सामने आती है। तो ये तस्वीर है जहां पर दरअसल वायनाड में ये तस्वीर निकलकर सामने आई है जहां पर खड़गे का अपमान हुआ है। इस पर BJP के कई नेताओं ने प्रतिक्रियाएं दी हैं, जैसा कि असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा से लेकर BJP के जो नेता हैं दुष्यंत गौतम, उनकी तरफ से भी बयान दिया गया है।
देखिए, आ, हमने दिखाया कि Congress का अंदर दलितों का पोजीशन क्या है। बाहर Rahul Gandhi दिखाता है कि Congress पार्टी दलितों को समर्थन करता है, दलितों को समता का भागीदारी देता है, लेकिन अंदर खाना का बात कैसा होता है, दलितों को कैसे अपमान किया जाता है, कल का वीडियो जो बाहर हुआ, खड़गे जी का साथ जो हुआ, उसका बाद लोगों को बताने के लिए और कुछ नहीं रह गया है। Congress का पर्दा साफ हो चुका है। दलितों को वो बाहर में दिखाता है कि हम लोग दलितों का साथ है, अंदर में दलितों को अपमान किया जाता है, as a third class citizen treat किया जाता है, अनटचेबिलिटी को प्रैक्टिस किया जाते हैं। तो मेरा लगता है कि जो भी कोई दलित समाज अभी भी Congress पार्टी में है या Congress पार्टी को समर्थन करता है, कल वो वीडियो देखने का बाद उनका, अ, Congress पार्टी के लिए जो भी उनका मन में था वो साफ होना चाहिए। Congress पार्टी में दलितों का कोई सम्मान नहीं है, पिछड़े का कोई सम्मान नहीं है। Rahul Gandhi ढोंगी और ड्रामा करते हैं।
बड़ा दुर्भाग्य है वायनाड की जनता के साथ में बहुत बुरी घटना घटी है कि उन्होंने Congress के उम्मीदवार Rahul Gandhi को जिताया और जिताने के पाँच साल उन्होंने कोई भी काम नहीं किया। उन्होंने फिर भी इन पे विश्वास करके पुनः जिताया और ये उसको वायनाड की जनता को सड़क पर छोड़ के चले गए। वायनाड की जनता बार बार इनके धोखे में नहीं आने वाली है। ये आएँगे, अपनी मर्जी से आएँगे, अपनी मर्जी से जाएँगे। वायनाड की जनता विकास चाहती है, अपना जीवन सुरक्षित चाहती है, सड़कों का निर्माण चाहती है, केंद्र सरकार की योजना को लागू करवाना चाहती है। और वहाँ पर वायनाड की जनता के साथ में जैसे लगातार ये परिवार धोखा दे रहा है, वायनाड की जनता आपके बारे इनके साथ में कोई न्याय नहीं करने वाली है। वो भारतीय जनता पार्टी की साथ जाएगी और भारतीय जनता पार्टी को जिताने का काम करेगी। वायनाड के अंदर आपने देखा होगा किस प्रकार से दलितों का अपमान किया जा रहा है। राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे जी बाहर खड़े हुए थे, खिड़की से झाँक कर देख रहे थे। या अंबेडकर जी का भी अपमान किया, दलितों का राष्ट्रीय अध्यक्ष तो बना दिया, उसका भी लगातार अपमान करने का काम कर रहे हैं। इसलिए जो बाहर बोलते हैं जी, जो इनके मन में है, जहाँ पर ब-, देश को गुमराह कर रहे थे, आरक्षण हटा देंगे BJP वाले, लेकिन बाहर जाके Rahul Gandhi ने कहा हम आरक्षण हटाएँगे, और आज दिख रहा है कि जो अनुसूचित वर्ग के लोगों का राष्ट्रीय अध्यक्ष का अपना अपमान कर रहे हैं, ये इनके दिल की बात है जो दिल की बाहर आ गई है, और मुझे लगता है वायनाड की जनता इसका जवाब लेगी।
उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये Congress पार्टी की असलियत है, ये Congress पार्टी, अ, क्या है, अ, सच मायनों में ये कहीं ना कहीं तस्वीर बयां करती है, जहाँ Rahul Gandhi हर मंच से ओबीसी की बात करते हैं, अ, वो दलित हितैषी होने का ढोंग करते हैं, लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि एक दलित नेता को नामांकन में अंदर एंट्री नहीं मिलती है। हकीकत ये है कि वो अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जो कि दलित हैं उनका ही इस तरीके से सम्मान नहीं करते हैं, उनका ही अपमान किया जा रहा है, तो हम उनसे इससे ज्यादा उम्मीद आखिर क्या कर सकते हैं। फिलहाल आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से Priyanka Vadra का ये हलफनामा सामने आया है, जिसमें भारी गड़बड़ी का ये जो संकेत हैं ये मिल रहे हैं, और साथ ही खड़गे का जो अपमान Congress ने किया है, किस तरीके से जनता उसका जवाब जो है, जो आने वाले चुनाव है उसमें देगी, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।